नमस्कार दोस्तों, आप सबों का एक नई वीडियो में हार्दिक स्वागत है। आज का प्रश्न कुछ हमारा इस प्रकार से है। ऐकिक नियम से यह प्रश्न लिया गया है। बारह कलमों का मूल्य साठ रुपया है, इसी प्रकार दस कलमों का मूल्य क्या होगा। प्रश्न हमारा जो है बहुत ही आसान है, ठीक है, तो इसे बहुत ही सिंपल तरीके से समझेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। माना कि माना मूल्य जो है दस कलमों का एक्स है, एक्स रुपीज़ है, हमने एक्स मान लिया, ठीक है, इस तरीके से। और एक साइड में लिखना है कलम, ठीक, और इस साइड में लिखना है कलम के मूल्य, यानी जो मूल्य चल रहा हो किसमें चल रहा हो, रुपयों में, ठीक है। यहाँ पर नोट कर लेंगे। जो बारह कलम थे इनका मूल्य था साठ रुपया, यहाँ पर लिख देंगे इस तरीके से, ठीक है। उसके बाद बताया गया है कि दस कलमों का मूल्य क्या होगा, तो दस कलम थे, इसका मान लेते हैं मूल्य एक्स रुपया हो गया, इस तरीके से। तो यहाँ पर देख रहे हैं कि जब बारह कलम थे तो रुपये ज़्यादा थे, यहाँ पर बारह से अब दस कलम हो गए तो यानी कि रुपये भी कम पड़ जाएंगे। तो हम एरो एक पहचान के तौर पर हम ऊपर से नीचे की तरफ बना लेते हैं, यानी इस साइड में हमारे रुपये घट रहे हैं इस तरीके से, इस साइड में ऐसे एरो बना लेते हैं, ठीक है। जब ऐसी कंडीशन हो, एरो हमारे सेम नीचे की तरफ आ रहे हों, जैसे हम इस सिचुएशन यहाँ पे बना रहे हैं, ठीक है, तब क्या करना है, यहाँ पर क्रॉस मल्टीप्लाई कर देना है, यानी इसको इसको मल्टीप्लाई एक करके एक साइड में लिख देना है और इसको मल्टीप्लाई करके एक साइड में लिख लेना है, ठीक है। तो चलिए सॉल्व करते हैं कैसे। तो बारह गुणे, तो लिखेंगे बारह गुणे एक्स, ये हो गया बारह गुणे एक्स हो गया। इक्वल के दूसरे साइड में लिखेंगे दस गुणे साठ लिख लेंगे, ठीक है। अब बारह हमारा गुणे में है तो इधर हो जाएगा डिवाइड में, यानी x बराबर हो जाएगा दस गुणे साठ और बटे में आ जाएगा बारह, ठीक है। तो अब काट सकते हैं बारह कम बारह और बारह पंचे साठ, तो दस पंजे पचास, यानी कि आंसर आ गया x बराबर कितना हो गया पचास, ठीक है। तो पचास रुपये का ऑप्शन सही है, तो यानी कि हमारा आंसर इसमें सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी वाला, ठीक है। ये ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी सही हो जाएगा, पचास वाला आंसर हमारा करेक्ट है। तो इस तरीके से हमारा आंसर सॉल्व हो गया। उम्मीद करते हैं आप लोगों को छोटा सा प्रश्न हमारा समझ में आया होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना।